हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम वैदिक काल के जो चूँकि वैदिक काल दो भागों में डिवाइड है, एक ऋग्वेद काल और दूसरा उत्तर वैदिक काल। तो इसमें ऋग्वेद काल का ये पहला भाग है जिसमें हम देखेंगे कि राजनीतिक विस्तार कैसा था, प्रशासनिक व्यवस्थाएँ कैसी थी, कौन-कौन सा क्षेत्र था, तो ये सारी चीज़ें देखेंगे। तो इन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। वैदिक कालीन जो कि ग्रामीण सभ्यता थी और हड़प्पा संस्कृति के बाद जो हमें दिखाई देती है वो ग्रामीण सभ्यता ही दिखाई देती है, तो उसको वैदिक काल कहते हैं। और ऋग्वेद काल और उत्तर वैदिक काल में इसको डिवाइड किया है। ऋग्वेद काल का जो समय है वो 1500 से 1000 बीसी और उत्तर वैदिक काल का 1000 से 600 बीसी, और 600 बीसी से फिर जो महाजनपद काल है वो शुरू होता है। अब हम इसकी उत्पत्ति की बात करें तो उत्पत्ति जो है वो हम हम लोगों ने ऐसा हम लोगों ने क्या है आर्यों को माना है, यानी विद्वानों ने इसको आर्यों का माना है। जर्मन विद्वान मैक्स मूलर ने 1853 में आर्य शब्द का प्रयोग किया था। ऋग्वेद में 33 बार आर्य शब्द का प्रयोग हुआ है। और जो आर्य है, चूँकि यहाँ पर कोई ए, किसी धर्म से रिलेटेड नहीं है, ये भाषा सूचक शब्द है जो संस्कृत का है और इसका अर्थ होता है श्रेष्ठ, कुलीन, उत्तम, सज्जन, साधु, महान और सभ्य। तो यहाँ पर आर्य जो है एक शब्द को लेकर है, ना कि कोई धर्म को लेकर। आर्यों के मूल स्थान को लेकर विद्वानों के विभिन्न मत है, एक भारतीय मत और दूसरा है भारत के बाहर का, यानी कि ये बाहर से, भारत के बाहर से यहाँ पर आए हुए हैं। तो भारत के मत में किन कौन कौन से विद्वान थे, जैसे एल डी कल्लर जो हैं वो कहते हैं कश्मीर और हिमालय के रहने वाले हैं ये। दूसरे कहते हैं अविनाश चंद्र एवं संपूर्णानंद कहते हैं ये सप्त सैंधव प्रदेश के हैं, यानी जहाँ पर सिंधु घाटी के साथ सहायक नदियाँ थी उनका ये यही जो प्रदेश था वो ऋग्वेद काल का था। पंडित गंगानाथ झा कहते हैं कि महर्षि देश हैं और राजबली पांडे कहते हैं कि मध्य देश के हैं और दयानंद सरस्वती कहते हैं कि तिब्बत के क्षेत्र से आए हुए हैं। और अब हम बाहर भारत के बाहर की बात करें तो दक्षिण रूस में गार्डन चाइल्ड और पीक कहते हैं कि ये दक्षिण रूस से यहाँ पर आए हुए हैं। और बैक्टीरिया जो कि मध्य मध्य एशिया जो है वो मैक्स मूलर मानते हैं मध्य एशिया से ये लोग यहाँ पर आए हैं। हंगरी से मानते हैं पी गाइल्स, जो कि डेब्यू नदी के पास के मानते हैं ये। जर्मनी से मानते हैं हार्ट व पेन का और यूराल पर्वत के दक्षिण के कीजे कीजीगिर का मैदान, तो बेंडे नेस्टन मानते हैं और उत्तर उत्तरी ध्रुव से तिलक जो हैं वो मानते हैं। तो हमने ये दो मत है और दोनों में ही बहुत विवाद है और किसी एक मत को नहीं मानते हैं कि किसका मतलब ये ही यहाँ के लोग ही यहाँ पर आए हैं। तो बहुत से विद्वानों का कभी मत पूछ लिया जाता है तो एक प्रकार से हमें इनको अगर देखते हुए चलेंगे तो अगर हमारे एग्ज़ाम में जो प्रश्न आते हैं तो वो हम आसानी से हल कर सकते हैं। अब हम देखते हैं ऋग्वेद काल में आते हैं। ऋग्वेद काल जो है वो पन एक हज़ार पाँच सौ बीसी से लेकर एक हज़ार बीसी तक का इसका जो समय पीरियड है वो है। अब इसके अध्ययन के लिए हम कौन-कौन से साक्ष्य देखें जिससे हमें पता चलता है कि ये ऋग्वेद काल है, तो एक पुरातात्विक है और एक दूसरा साहित्यिक है। सबसे पहले पुरातात्विक की बात करें तो पुरातात्विक में मृदभांड यानी कि जो मिट्टी के बर्तन है जैसे गेरुवर्णी मृदभांड और दूसरे चित्र धूसर। तो चित्र धूसर तो उत्तर वैदिक काल के हैं और गेरुवर्णी मृदभांड जो हैं वो ऋग्वेद काल के हैं। अब हम अभिलेखों की बात करें तो अभिलेखों में हमें दो अभिलेख मिलते हैं। सबसे पहला अभिलेख मिलता है बोगज कोई यानी कि मिनत्ती अभिलेख, ये 1400 ईसा पूर्व का है। इस लेख में हित्ती राजा सुब्बिलिम्मा और मिनत्ती राजा मती उब्बा यानी हित्ती राजा और मिनत्ती राजा दोनों ने, दोनों के युद्ध होता है और संधि होती है और दोनों ही भगवान की कस्में खाते हैं, जिसमें इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य ये जो हैं ये ऋग्वेद काल के देवता थे। तो इससे भी पता चलता है यहाँ के बोगज कोई अभिलेख से भी। और एक कस्सी का अभिलेख है जो कि 1600 ईसा पूर्व का है। यहाँ इस अभिलेख में बताया है कि ईरानी आर्यों की एक शाखा जो है वो भारत आई थी। बस यहाँ पर इतना ही बताते हैं।
अब आगे आते हैं साहित्यिक। साहित्यिक साक्ष्य हमें मिलते हैं ऋग्वेद। ऋग्वेद जो हमारे वेद हैं, उसमें सबसे प्राचीनतम वेद जो है वो ऋग्वेद ही है। और ऋग्वेद के जो दूसरे से सातवें मंडल जो है, ये सबसे पुराने हैं। तो ऐसा माना जाता है कि इसमें ऋग्वेद काल की जानकारी हमें प्राप्त होती है। अब देखते हैं ऋग्वेद। ऋग्वेद एक संहिता है जिसमें दस मंडल और एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त है। ऋग्वेद के दस मंडलों में से दूसरे से सातवें तक का मंडल सबसे प्राचीन माना जाता है, जबकि प्रथम और दसवां जो है मंडल पार्वती काल का माना जाता है। दो से सातवां मंडलों में गोत्र मंडल मंडल से भी जाना जाता है, क्योंकि इन मंडलों की रचना किसी खास गोत्र गोत्र से संबंध है, जैसे कि द्वितीय मंडल को कहते हैं गत समद भार्गव, तृतीय मंडल को विश्वामित्र, चतुर्थ मंडल को वामदेव और चतुर्थ मंडल में ही तीन मंत्रों की रचना तीन राजाओं द्वारा की गई है, जिसमें त्रासदस्यु, अजमीढ़ और पुरमीढ़। तो हमें ये भी याद रखना है, कभी एग्जाम में पूछा जाए कि कौन से मंडल में तीन राजाओं द्वारा तीन मंत्र की रचना की है, तो चतुर्थ मंडल। और कभी पूछा जाए कि वो कौन से तीन राजा हैं, मतलब नाम पूछ लिया जाए कूट देकर, तो हमें त्रादस्यु, अजमीढ़, पुरमीढ़ ये याद रखना है, वो भी चतुर्थ मंडल में है। और इसका जो गोत्र है वो है वामदेव। अगला देखते हैं पंचम मंडल के गोत्र हैं अत्रि, षष्ठम के हैं भरद्वाज, सप्तम के हैं वशिष्ठ और आठवें के हैं कण्व अंगिरस। दसवां मंडल सबसे आवर्चनी आवराचीन है, अतः इसी के एक भाग पुरुष सूक्त में चतुर्वर्ण व्यवस्था की स्थापना की सूची मिलती है। इसी मंडल में देवी सूक्त का उल्लेख है, जिसमें वाक्य शक्ति की उपासना की गई है। तो कभी पूछा जाए कि देवी सूक्त का उल्लेख किस मंडल में है, तो दसवें मंडल में। नौवां मंडल जो है वो सोम देवता को समर्पित है, अतः इसे सोम मंडल भी कहते हैं। तो नौवां मंडल हो गया सोम मन, सोम मंडल, और जो दसवां मंडल है उसे नदी सूक्त का भी उल्लेख मिलता है। साथ ही हमें चार वर्णों की व्यवस्था जो मिलती है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, तो वो मिलती है दसवें मंडल में। तो ये हमें याद रखना। अब ऋग्वेद का जो पुरोहित है वो है होत्र है। और यहाँ पर स्त्रियों की ऐसा उल्लेख है कि यहाँ पर स्त्रियों द्वारा भी रचना की गई थी, जैसे कि लोपा मुद्रा, घोषा, सच्ची, पैलेमी, कक्षाव्रती नामक विदुषी नारियों कतिपय ऋचाओं की रचना की थी इन्होंने।
अब चूँकि ऋग्वेद सबसे पुराना था, बाकी जो अथर्ववेद, सामवेद और यजुर्वेद जो है और भी बाकी जितना भी साहित्य वो सारे के सारे उत्तर वैदिक काल की जानकारी हमें प्रदान करता है। तो जो इसके सोर्स हैं वो सिर्फ इतने ही हैं और इनके माध्यम से ही हमें सारी चीज़ों की व्याख्या करनी है। तो हम राजनीतिक विस्तार देखते हैं। राजनीतिक विस्तार में ऋग्वेद में आर्यों को पांच कबीलों की चर्चा की गई है, जिसमें पुरु, यदु, तुर्वश, अणु और द्रुहु। पुरु को माघवाच यानी कूटभाषी कहा जाता है। यदु तुर्वश को इन्हें इंद्र, मतलब ऐसा कहते हैं कि इन्हें इंद्र बाद में लेकर आए थे और ये दास भी इनको कहा जाता है। और ये जो पांचों के पांचों हैं पच पचजन नाम से भी ये जाने जाते हैं। तो पचजन नाम में कौन कौन से हैं? पुरु, यदु, तुर्वश, अणु और द्रुहु द्रुहु। आगे देखते हैं, अब इनका भौगोलिक विस्तार देखते हैं कि भारत में किन, यानी कि इनका जो भौगोलिक विस्तार है वो कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। ये हमें ऋग्वेद से ही जानकारी मिलती है। आर्यों का विस्तार जो है वो अफगानिस्तान से, यानी कि अगर ये देखे जाए तो ये इंडिया का मैप, तो यहाँ पर ये पाकिस्तान और यहाँ पर अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान, पंजाब और पश्चिम उत्तर प्रदेश तक, यानी कि ये वाला जो एरिया है वो ऋग्वेद टाइम का, यानी ऋग्वेद कालीन रहा होगा। आगे देखते हैं, सतलुज से यमुना नदी तक का क्षेत्र ब्रह्मवत व्रत कहलाता था और इसे ऋग्वेदिक सभ्यता का केंद्र माना जाता था। अब यहाँ पर एक दिशा के अनुसार जैसे यहाँ पे तुर तुर्किस्तान और अफगानिस्तान, यानी उत्तर में है तुर्किस्तान से लेके पश्चिम उत्तर का तुर्किस्तान और दक्षिण का जो है वो अरावली तक, यहाँ तक फैला हुआ था। अफगानिस्तान पश्चिम में अफगानिस्तान से लेकर हिमालय और तिब्बत तक ये फैला हुआ था। इनका क्षेत्र जो भौगोलिक क्षेत्र है वो यहीं तक है। अब हम नदियों की चर्चा करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी नदियों का उल्लेख मिला है। तो ऋग्वेद के नदी सूक्त में दसवां मंडल में विभिन्न नदियों की जानकारी मिलती है। यहाँ बयालीस नदियाँ होने की बात जो हमारे सामने आती है वो यहाँ पर बताया गया है ऋग्वेद के दसवें मंडल में, वो नदी सूक्त में कि बयालीस नदियों यहाँ पर थीं, जबकि उन्नीस नदियों के यहाँ पर नाम भी उल्लेख किए गए हैं। इसमें आर्यों का निवास स्थान जो है सप्त सैंधव प्रदेश बतलाया गया है, यानी कि सात नदियों का प्रदेश। अभी हम मैप के माध्यम से भी देखेंगे कि कौन-कौन सा वो सात नदियाँ थी। सिंधु नदी प्राचीन काल की सो सोमा नदी एक असाधारण नदी थी तथा यह सप्त सिंधु प्रदेश की पश्चिमी सीमा थी। ऋग्वेद में सिंधु नदी की सरस्वती के बाद सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी रूप में इसकी चर्चा हुई है। यानी कि ऋग्वेद में सिंधु नदी सिंधु नदी की सरस, सिंधु नदी के बाद सरस मतलब जो भी है सरस्वती के बाद सर्वाधिक जो फेमस है वो है सिंधु नदी। सरस्वती पहले है और फिर सिंधु नदी। ये हमें याद रखना है कि सबसे फेमस थी सरस्वती नदी, फिर उसके बाद सिंधु नदी। पश्चिमी पश्चिमी किनारे से सिंधु की सहायक नदियाँ थीं। अब पश्चिमी किनारा कौन सा है तो ये भी देखेंगे अभी। ये सारे के सारे जो है अफ़गानिस्तान में है, जैसे कि कुर कुमू यानी कुर्रम, गोमती गोमल, ये इनका पुराना नाम है और ये नया नाम है। गोमती जो है वो है उसको गोमल, कुंभा जो है वो है काबुल और स्वास्तु जो है वो है स्वात। तो ये सारी की सारी अफ़गानिस्तान में और सिंधु की पश्चिम किनारे की ये सहायक नदियाँ हैं। आगे देखते हैं पूर्वी किनारे की बात करें, वितस्ता, अस्कनी, वितस्ता को झेलम नदी कहते हैं। कश्मीर में बेग, बेद तथा बाहर झेलम इसको कहते हैं। ये पश्चिम की ओर से पंजाब की ये पहली नदी थी। अस्कनी को चेनाब या चंद्रभाग भी कहते हैं। ये ऋग्वेद के आठवें मंडल में भी इसका उल्लेख मिलता है, अस्कनी यानी चेनाब का। पुरुषणी यानी रावी या इरावती, यास के अनुसार इसका जो प्राचीन नाम है वो है इरावती। तो हमें ये भी याद रखना है कि किसके अनुसार इसका नाम जो था इरावती था, रावी नदी का। तो यास के अनुसार दस राग युग, दस राग युद्ध जो हुआ था वो इसी नदी पुरुषणी नदी के तट पर हुआ था। शुतुद्री जो है वो सतलज नदी, बिपाशा जो है वो ब्यास नदी। इंद्र ने उषा को पराजित किया, इस नदी का जो उल्लेख मिलता है, इंद्र ने उषा को पराजित किया तथा इसके रथ के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे। इसका उल्लेख दो बार ऋग्वेद में हुआ है। यास्क, यास्क जो है वो कहते हैं कि अर्फ, अर्जीफिया नदी के पहचान बिपाशा नदी से वो करते हैं। यह नदी अरफी, अर्जीफ पर्वत से निकली है, इसका नाम अर्जीफिया नदी भी पड़ा है। अब हम मैप के माध्यम से देखते हैं तो ये सिंधु नदी है, यहाँ पर सिंधु नदी है और फिर झेलम है, चिनाब है, रावी है, फिर यहाँ पर ब्यास है और फिर ये सतलज है और यहाँ पर सरस्वती। सरस्वती के लिए ऐसा कहा गया है कि ये कहीं पर दिखाई देती और कहीं पर बिल्कुल दिखाई नहीं देती। तो ये है पूर्वी वाले, पूर्वी मतलब सिंधु की जो पूर्वी सहायक नदियाँ हैं वो हैं और ये पश्चिमी सहायक नदियाँ हैं। तो जिसमें जो अफ़गानिस्तान की तरफ़ हैं, स्वात हैं, काबुल है, कुर्रम है, गोमल है, तो ये सारी की सारी पश्चिम वाली हैं। आगे देखते हैं, सरस्वती की बात करें तो ऋग्वेद में सरस्वती नदी को सबसे पवित्र बताते हुए नदियों की अग्रवती यानी कि जो सरस्वती का इम्पोर्टेंस है वो ऋग्वेद में बताया गया है। तो इसको नदियों की अग्रवर्ती, नदियों की माता, वाणी, प्रार्थना, कविता की देवी, बुद्धि को तीव्र करने वाली, प्रज्ञा एवं संगीत की प्रेरणादायी, ये सारे के सारे सरस्वती नदी को कहते हैं। यह वह शक्तिशाली नदी थी जो एक जगह दिखती थी परंतु दूसरी जगह दिखती नहीं थी। इसी नदी तट पर वैदिक ऋचाओं की रचना हुई है, ऐसा उल्लेख हुआ है ऋग्वेद में। पंचविश तथा जैमिनीय उपनिषद में इस नदी के लुप्त होने का जो स्थान है वो है विनशन बताया है। तो हमें ये याद रखना है कि किन उपनिषदों में इसका जो स्थान लुप्त होने का है विनशन वो बताया, तो पंचविश और जैमिनीय। आगे है सप्त सैंधव प्रदेश में सिंधु नदी, पंजाब की पाँच नदियाँ एवं सरस्वती नदी शामिल थी। सरस्वती नदी के पश्चात नदी स्तुति में शुतुद्री यानी सतलज नदी का उल्लेख है। दशदती नदी जो है ये सिंधु की समूह की नदी नहीं है, यह ब्रह्माव्रत यानी पूर्वी एवं दक्षिण का किनारा थी। आगे है अपाया, यह दशदशी तथा सरस्वती नदी के बीच बहती थी। आगे सरयू नदी, यह गंगा की सहायक नदी थी। ऋग्वेद के अनुसार चित्राया और अवना संभवतः यदु और तुर्वश के द्वारा इसी नदी तट के किनारे ही पराजित किए गए थे और इसका जो सरयू का उल्लेख है वो तीन बार हुआ है। यमुना का ऋग्वेद में तीन मंत्रों में प्राप्त होता है और ये बताया कि अजित शत्रु व यक्षु के साथ सुदास के युद्ध के संदर्भ में इसका उल्लेख हुआ है यमुना का। अब हम गंगा की बात करें तो गंगा का सबसे कम उल्लेख हुआ है, सिर्फ एक बार ही यहाँ पर उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में। इसके तट पर काशी को स्थित बताया गया है।
कुछ अन्य नदियों की भी चर्चा मिलती है, जैसे कि राम, पंचसिर, अनुमति, अशुनीति, राका और गंगू। नदी सूक्त में उल्लिखित अंतिम नदी गोमती है, जिसकी पहचान सिंधु की सहायक नदी गोमल से की गई है, ना कि गंगा की सहायक नदी गोमती से। तो हमें ये याद रखना है कि ऋग्वेद काल में गोमती किसकी सहायक नदी थी, तो हमारा जो आंसर होगा वो सिंधु नदी की सहायक नदी थी। ऋग्वेद में दो छंदों में चार समुद्रों का भी उल्लेख मिलता है, जैसे अपर अपर बताया है कि अरब सागर, पूर्व, सरस्वत और शरण्वत, शरणावत जो है, ये चार नाम मिलते हैं समुद्र के लिए। अब पर्वतों की बात करें तो हिमालय पर्वत को हिमवत शब्द का प्रयोग किया है। आर्य, विंध्य अथवा सतपुड़ा से परिचित ये लोग नहीं थे, ये भी याद रखना है। पर्वत चोटियों की बात करें तो मंजूवत, आर्जीक, शयनावर्त जो कश्मीर घाटी पर स्थित है, शिलामंत और सुशोष। तो ये चोटियाँ थी, पर्वत चोटियाँ। और जो मंजूवत था, ऋग्वेद में उल्लेख है कि मंजूवत से सोम आता था। संभवतः हिंदू कुश पर्वत के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया है। अब आगे देखते हैं मरुस्थल के लिए धन्य शब्द का उल्लेख ऋग्वेद में हमें मिलता है। तो कभी शब्दावली भी पूछ लेते हैं वैदिक कालीन, तो शब्दावली से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो हमें याद रखना कि मरुस्थल मरुस्थल को धन्य कहते थे। आ, आगे है, अब देखते हैं आर्य तथा अनार्यों का संघर्ष जो है वो हमें किस प्रकार से मिलते हैं। जो युद्ध की बात करते हैं तो उसकी चर्चा करते हैं आर्य और अनार्यों का संघर्ष। आर्य शब्द जाति नहीं बल्कि सांस्कृतिक समूह का व्यंजक है। उस समय अनेक कबीलों की चर्चा ऋग्वेद में मिलती है, जैसे कि भरत, ब्रह्मव्रत क्षेत्र, मत्स्य भरतपुर, अणु द्रहु जो पंजाब में, तुर्वश जो है दक्षिण पूर्व, यदु जो है पश्चिम, पुरु जो है सरस्वती नदी के पास। तो बहुत सारे जो हैं कबीलों की यहाँ पर चर्चा की गई है। सबसे प्रसिद्ध जो है आर्य कबीले का संघर्ष दस राग युद्ध के रूप में वर्णित है, जो पुरुषणी यानी रावी नदी के तट पर हुआ था। युद्ध का कारण ये था, यहाँ का जो युद्ध का कारण बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि भरत जन को विश्वामित्र का सहयोग प्राप्त था। भरत एक जन था और इसको जो है विश्वामित्र का जो है सहयोग प्राप्त था और इसी सहयोग से उन्होंने मतलब इसी सहयोग, विश्वामित्र के सहयोग से उन्होंने बल पर व्यास तथा शुतुद्री को जीता मतलब वहाँ के क्षेत्र को इन्होंने जीत लिया। किंतु भरत जन के लोगों ने विश्वामित्र को अपना गुरु ना मानकर उन्होंने क्या किया, बाद में जब विजय हासिल हो गई तो वशिष्ठ को अपना गुरु मान लिया। इससे विश्वामित्र क्या हो गए, क्रोधित हो गए और उन्होंने दस दस जनों का जो है एक संगठन एकत्र किया जो कि भरत के विद्रोही थे। तो इसी के नाम से दस राग युद्ध नाम पड़ता है और इसमें जो है विश्वामित्र जो है वो हार जाते हैं। और जो सुदास राजा है भरत जन का, वो उनकी विजय हो जाती है। विश्वामित्र का शाब्दिक अर्थ है जनजातियों का मित्र। आगे देखते हैं दस राग युग में भरत के विरोधी जो पांच आर्य और पांच अनार्य थे, उसमें थे पुरु, यदु, तुर्वश, द्रुह्यु और अणु। और अनार्य जो थे अकिनन, पक्थ, भलानश, विषाणी और शिवी। दस राजाओं का युद्ध कारण यह था कि उन दसों कबीलों ने पुरुषी नदी को मोड़ने का प्रयत्न किया था, तो ये भी एक कारण मिलता है। आगे देखते हैं, इस युद्ध में राजा सुदास की विजय हुई थी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही एक युद्ध था, उससे पहले भी युद्ध हुए थे। सुदास के जो पूर्वज थे देवोदास, उन्होंने एक संभर नामक दस दस्युओं के सरदार को हराया था। इसमें पुरु राजा पुरुत पुरुत्सा मारा गया था। अनार्यों का संघर्ष दास, दस्यु अथवा पणी नामक अनार्यों से भी होता है। ऋग्वेद में अनार्यों जाति में अज, यक्ष, कीटक, पिशाच, त्रिशु इत्यादि की चर्चा ऋग्वेद में मिलती है। दस्युओं को अब क्या क्या कहा जाता था तो ये भी यहाँ पर देख लेते हैं। दस्युओं को अंसा कहा जाता था, चपटी नाक वाले होते थे। आक्रमण आक्रमण वैदिक कर्मों में विश्वास ना करने वाला, आयजनवन यज्ञ न करने वाला, देवयु वैदिक देवताओं में विश्वास ना करने वाला और शिशन देवा मतलब लिंग पूजा करने वाले, इन सबको दस्यु के जो नाम थे वो इस प्रकार से थे। तो ये भी हमें याद रखना है कि किसका क्या अर्थ है। आर्यों की विजय के कारण के पीछे बहुत सारे कारण थे कि उनके पास घोड़े चलित रथ थे, कांसे के अच्छे उपकरण थे, कवच यानी वर्मन था इत्यादि। साथ ही आर्य संभवतः विशेष प्रकार के दुर्गों का भी प्रयोग करते थे, इसको वो पुर कहा जाता था। साथ ही वे धनुष बाण का भी प्रयोग करते थे। प्रायः दो प्रकार के बाणों का प्रयोग होता है, पहला यहाँ पे विषाक्त एवं सींग के मुख वाला और दूसरा है वो तांबे की नोक वाले।
इसके अतिरिक्त अतिरिक्त देखें तो अस्त्र शस्त्रों में बर्छी, बाला, फरसा और तलवार आदि का प्रयोग करते थे। पुर चरिष्णु शब्द का अर्थ है कि दुर्गों को गिराने वाला एक इंजन हुआ करता था। तो यहाँ पर दुर्गों को गिराने वाले से पुर चरिष्णु कहा जाता था। अब आगे बात करते हैं ऋग्वेद कालीन राजत्व का सिद्धांत क्या था। तो ऋग्वेद आधारित जो आधार, जो क्षेत्र आधारित ना होकर जन आधारित था। अब मतलब किसी क्षेत्र विशेष पर किसी एक का राजा नहीं हुआ करता था, मतलब जन पर आधारित था ये। अपने रक्त संबंधों के आधार पर कुटुंब, कुल या परिवार संगठित होते थे। उसका प्रधान जो था कुलप या कुलपति कहलाता था। ये सबसे छोटी इकाई हुआ करती थी। उसके बाद बहुत सारे कुल जो है ग्राम बनते थे और उनका प्रधान जो था वो ग्रामणी कहलाता था। ऋग्वेद में ग्राम शब्द का प्रयोग जो है वो तेरह बार मिला है। विष अनेक ग्रामों से मिलकर बना होता था। ऋग्वेद में विष का उल्लेख 170 बार हुआ है। तो यहाँ पर जो उल्लेख है जैसे तेरह बार, 117 बार, तो ये दर्शाता है कि वहाँ पर उस चीज़ की कितनी महत्वता थी। जिसका नाम ज़्यादा मिलेगा मतलब उसकी महत्वता ज़्यादा थी, और जिसका उल्लेख कम बार हुआ है तो उसकी महत्वता या जानकारी बहुत कम थी। अनेक विषयों का समूह, यहाँ पर समय नहीं है, समूह है। समूह जन या कबीला था। ऋग्वेद में जन शब्द का उल्लेख, अब देखो जन शब्द का उल्लेख जो है 275 बार हुआ है, यानी जन बहुत ही इम्पोर्टेंट था। कबीलों का शासन उसके प्रधानों द्वारा किया जाता था जो राजा की उपाधि धारण करते थे। राजा को जनस्य गोपा भी कहा जाता था। अब एक सारणी है जिसके माध्यम से ये समझते हैं कि सबसे बड़ा कौन सा था और सबसे छोटा। तो जन जो था सबसे बड़ा था, उसका 275 बार उल्लेख हुआ है ऋग्वेद में। और जनस्य गोपा इसका जो अधिकारी हुआ करता था। और विषा विषामपति, ग्रामीणी या गोप्ता, गोपति, इस तरह से उनके नाम थे मुखिया के, जन का मुखिया या फिर राजा कह लीजिए। आगे देखते हैं विष जो है वो 170 बार उल्लेख होता है और इसका मुखिया विषपति होता है। फिर आते हैं ग्राम, उसके नीचे जिसका उल्लेख तेरह बार हुआ है और इसका मुखिया ग्रामीणी हो, हुआ करते थे। फिर उसके सबसे छोटी इकाई जो है वो है कुल, जिसका जिसको परिवार, कुटुंब या कुल भी कहा जाता था। अब इस डायग्राम के माध्यम से समझते हैं कि मान लीजिए ये एक पूरा जन है, तो इसको एक जन कहते थे।
अब यहाँ पर बहुत सारे जो हैं विषयों में बटा हुआ है, तो ये छोटे-छोटे जो हैं, ये छोटे-छोटे ये सारे विष हैं। विष यानी विषपति इसका मुखिया होता था। और फिर अब विषयों के अंदर जो थे वो ग्राम, यानी कि ये जो छोटे-छोटे हैं इनके अंदर वो ग्राम हुआ करते थे, दो तीन चार जितने भी बीस पच्चीस जितने भी ग्राम हों वो आते थे। और फिर ग्राम के अंदर देखा जाए तो बहुत सारे परिवार हुआ करते थे, हर ग्राम में अलग बहुत सारे परिवार होंगे। तो इस हिसाब से हम समझ सकते हैं कि किस प्रकार से जन महत्वपूर्ण था और फिर सबसे नीचे इकाई जो थी वो कुल थी। आगे देखते हैं, अब यहाँ पर एक बलि नाम आता है, तो बलि कबीले के द्वारा <clears throat> राजा को स्वेच्छा से कर दिया करते थे, जिसे बलि कहा करते हैं। मतलब कबीले के लोग अपने राजा को स्वेच्छा से यानी अपनी इच्छा से उपहार देना या फिर कर देना, तो उसको बलि कहा जाता था। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको तो बिल्कुल ही हमें याद करके रखना है। ऋग्वेद काल में प्रशासन का लोकप्रिय स्वरूप राजतंत्रात्मक था। संभवतः कुछ गैर राजतंत्रात्मक राज्य भी थे। इसे ऋग्वेद काल में गढ़, गढ़ जो है वो ऋग्वेद में हमें उल्लेख मिलता है। इसका मुख्य जो था वो ज्येष्ठक या गणपति होता था। ऋग्वेद में गढ़ शब्द का प्रयोग जो है 46 बार मिलता है, 46 बार। अथर्व अथर्ववेद में नौ बार इसका उल्लेख मिलता है, यानी गढ़। तो ऋग्वेद काल और अथर्ववेद में ही हमें गढ़ शब्द का जो है वो प्रयोग होता मिलता है। इस प्रकार ऋग्वेद में ही गणतंत्र का प्रारंभिक उल्लेख हमें देखने को मिलता है। तो कभी एग्जाम में पूछे कि गढ़ शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किसमें, किस ग्रंथ में हुआ है, तो वो है उसका सही आंसर ऋग्वेद में। और कभी पूछा जाए कि गढ़ शब्द का उपयोग किन किन में हुआ है, तो किन किन में ऋग्वेद और अथर्ववेद, और इसके अलावा भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर हमें ये चीज़ें याद रखनी है कि यहाँ पर दो का ही उल्लेख है। अब राजा के कर्तव्य जो देखते हैं कि राजा का क्या कार्य था, यानी कि जन का जो मुखिया था उसका क्या कार्य था। तो यहाँ राजा के दो प्रमुख कर्तव्य थे, पहले तो युद्ध में कबीले का नेतृत्व करना और कबीले की रक्षा करना, सिर्फ दो ही इसका दायित्व हुआ करता था। राजा किसी भी दशा में देवीय प्रतिनिधि नहीं था और ना ही उसके धार्मिक कृत्य थे, यानी उसका अपना धार्मिक कोई कृत्य नहीं हुआ करता था। और वो देवीय यानी देवता राजा है तो देवता है, ऐसा कोई अवधारणा ऋग्वेद में नहीं थी। ये सभा और समिति द्वारा चुना जाता था, ऐसा माना गया है। कबीलाई संस्थाएँ जो थी सभा समिति और समिति को जो है परिसंवाद भी कहा जाता था। इसके अलावा विदथ और गण, ये कबीलाई संस्थाएँ होती थी जो राजा को विचार विमर्श और सारी जानकारी देती थी। अब सभा का जो काम है सभा से पहले अथर्ववेद में अथर्ववेद के अनुसार सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियाँ हैं। तो ये सभा और समिति मतलब राजा की बहुत हेल्प करती होंगी, इसलिए उसको प्रजापति की दो पुत्रियाँ बतलाया है। अब सभा की बात करें तो सभा में भागीदारी करने वाले को सभे कहा जाता है। इसके सदस्य श्रेष्ठ जन होते थे, जिसे, जिन्हें सुजात कहा जाता था। समिति जो है राजा का निर्वाचन करती थी। अध्यक्ष इसका होता था पति या ईशान कहा जाता था। समिति में राजकीय विषयों की चर्चा होती थी तथा सहमति से निर्णय होता था। जमीर विद्वान कहते हैं या जमीर महोदय कहते हैं कि सभा को ग्राम संस्था तथा समिति को केंद्रीय संस्था उन्होंने माना है। लुडविग ने सभा को वर्तमान राज्य जैसा, राज्य सभा जैसी तथा समिति को लोकसभा का सदृश कहा। तो इतिहासकारों के मत भी हमें याद रखने हैं कि, कि कौन से इतिहासकारों ने अपना मत मत जो है या फिर वाक्य जो है किस प्रकार कहा है। अब विदथ की बात करें तो विदथ में ऋग्वेद में बाईस बार इसका उल्लेख मिलता है। रौथ के अनुसार ये संस्था सैनिक, असैनिक तथा धार्मिक कार्यों से संबंधित थी। जायसवाल, के पी जायसवाल कहते हैं कि विदथ को एक मौलिक तथा बड़ी सभा ये मानते हैं। प्रोफेसर रामशरण शर्मा कहते हैं विदथ को आर्यों की प्राचीनतम संस्था ये मानते हैं। प्रोफेसर रामशरण शर्मा। ऋग्वेद में 122 बार विदथ का उल्लेख हुआ है, यानी विदथ बहुत ही इम्पोर्टेंट हुआ करी, हुआ होगी, मतलब संस्था जो थी बहुत इम्पोर्टेंट थी। इसमें स्त्रियों की भी भागीदारी होती थी, तो ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि किसमें स्त्रियों की भागीदारी होती थी, तो विदथ में। ओल्डे ओल्डेनबर्ग के अनुसार विदथ का कार्य संभवतः जनजाति के लिए नियम निर्धारण करना और उसके कार्यों को नियोजित करना रहा होगा, ऐसा ओल् ओल्डेनबर्ग कहते हैं। अब आगे बात करते हैं राजा की सहायता के लिए पदाधिकारी यानी प्रशासनिक अधिकारियों की बात करें तो प्रमुख आते हैं पुरोहित। पुरोहित जो थे राजा का प्रमुख परामर्शदाता हुआ करता था। सेनानी जो था सेना का नेतृत्व करता था। ग्रामीणी ग्राम प्रधान था और युद्ध में ग्राम का नेतृत्व करता था। दूत जो है वो विभिन्न राजनीतिक इकाइयों को एक दूसरे के विषय में जो है सूच, सूचित या सूचना आदान प्रदान करता था। रथकार जो हैं वो रथ बनाने का कार्य करते थे। कुछ अन्य भी थे जैसे कि स्पर्श जो है वो गुप्तचर हैं। ब्राजपति जो है वो चारा गाय का अधिकारी, क्योंकि उस समय गायों की महत्वता बहुत थी तो चारागाह का अधिकारी भी नियुक्त हुआ करता था, जिसको ब्राजपति कहते हैं। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है, गुप्तचर भी इम्पोर्टेंट है। स्पाश को गुप्तचर बोलते हैं, उग्र को पुलिस बोलते हैं।
पुरुष जो है वो दुर्गपाल कहे जाते थे, उपस उपस्थ जो है वो व्यक्तिगत सेवक होते थे। अब न्याय व्यवस्था की बात करें तो न्याय व्यवस्था का कार्य पुरोहित की सहायता से ही राजा किया करता होगा, ऐसा माना गया है। अपराध जो है वो पशु चोरी, सेंधमारी या डकैती या फिर चोरी, इस तरह के ही अपराध हुआ करते थे। और दंड में क्या मिलता था, यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि हत्या का दंड है तो द्रव्य के रूप में इनको दिया जाता था दंड। अब ये क्या था, उच्च श्रेणी के व्यक्ति की हत्या पर उन्हें सौ गायें दी जाती थी। मतलब जिस व्यक्ति की हत्या की, की गई है और जिसने हत्या की है तो वो उनको सौ गाय देगा इसके बदले में। शतदाय और परदेय दो इसके मतलब शब्दावली है। शत शत शतदाय मतलब सौ गाय दान और जो परदेय है वो बदला चुकाना है, इसका शाब्दिक नाम जो है। छोटे मुकदमे जो हुआ करते थे वो ग्राम पंचायतें ही उसको सॉल्व या हल कर लिया करती थीं। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही और अब जो भी ऋग्वेद काल के वीडियो आएँगे तो उसमें हम उसकी आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक इन सभी की हम चर्चा विस्तार पूर्वक से देखेंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। अगर कुछ कोई समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट भी करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब तो सबसे ज़्यादा करिए। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।